आने वाले जो 10 साल है वहाँ पे पीछे जो 10 सालों में रिटर्न मिला है small cap funds के अंदर, उससे भी ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। पिछले 10 सालों में average return small cap funds का 20 परसेंट के पास था, कैटेगरी एवरेज रिटर्न। अगले 10 सालों में हो सकता है ये 20 परसेंट से ज़्यादा हो जाए। रीजन इसका क्या है वो बताता हूँ। 2018-19 में सेबी ने जब mutual funds को प्रॉपर कैटेगराइज कर दिया कि हाँ लार्ज कैप इतने ही स्टॉक्स में इन्वेस्ट करेगी, मिड कैप इतने ही स्टॉक्स में इन्वेस्ट करेगी, स्मॉल कैप इतने ही स्टॉक्स में इन्वेस्ट करेगी। ज़्यादातर mutual funds जो स्मॉल कैप कैटेगरी में है उन्होंने भी प्रॉपरली स्मॉल कैप इन्वेस्टिंग उसके बाद ही स्टार्ट करी है, मतलब लास्ट पाँच सालों में ही प्रॉपर स्मॉल कैप इन्वेस्टिंग कर रहे हैं। लार्ज कैप के लिए भी लागू होता है, मिड कैप के लिए भी लागू होता है। नहीं तो पहले लार्ज कैप भी स्मॉल मिड में घुसे रहते थे बहुत ज़्यादा, मिड कैप भी लार्ज और स्मॉल में बहुत ज़्यादा घुसे रहते थे। पहला तो रीज़न ये हो जाता है। दूसरा रीज़न, अभी अगर आप स्मॉल कैप कैटेगरी उठाओगे तो 50 परसेंट, मतलब अगर 25-26 फंड है तो 15 फंड स्मॉल कैप कैटेगरी में ऐसे है जो तीन साल पहले कोई और कैटेगरी के फंड थे, पाँच साल पहले कोई और कैटेगरी के फंड थे, आठ साल पहले कोई और कैटेगरी के फंड थे। जैसे कुछ अगर मैं अच्छे नाम आपको बताऊं, आईसीआईसीआई का small cap fund, पहले वो इंडो एशिया इक्विटी फंड हुआ करता था, तो उस टाइम पे उसके रिटर्न उतने अच्छे नहीं थे तो उसको स्मॉल कैप में कन्वर्ट किया। कोटक का मिड कैप फंड हुआ करता था पहले, मिड कैप फंड बाद में small cap fund बन गया कोटक का। तो जिस टाइम पे मिड कैप था उस टाइम पे उसके रिटर्न थोड़े कम थे, स्मॉल कैप में बेहतर हुए, फिर भी लॉन्ग टर्म में इतने अच्छे रिटर्न। अगर वो शुरू से स्मॉल कैप इन्वेस्टिंग ही करता तो लॉन्ग टर्म में उसके रिटर्न कितने और अच्छे हो सकते थे, आप समझ सकते हो। इसके अलावा ए बी एस एल का फंड हो गया, यूनियन का फंड हो गया, बंधन का फंड हो गया, बहुत सारे ऐसे quant mutual fund का small cap, quant small cap fund हो गया। quant small cap fund तो 2019 से पहले एक बॉन्ड फंड हुआ करता था, मतलब डेट कैटेगरी का फंड हुआ करता था, इक्विटी भी नहीं। इस कारण से ज़्यादातर जो अगर हम एवरेज कैटेगरी एवरेज रिटर्न 10 साल का अगर देखते हैं तो उसमें ज़्यादातर ऐसे फंड्स हैं जो कि 10 साल पहले कोई और ही कैटेगरी का mutual fund हुआ करते थे। तो इस कारण से मैं बोल रहा हूँ कि जब आगे 10 साल में ये जो फंड्स हैं वो proper small cap micro cap investing करेंगे तो रिटर्न्स और ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि पास्ट में कोई इन पे रेस्ट्रिक्शन नहीं था, कैटेगराइजेशन नहीं था, मतलब 2019 से पहले कोई कैटेगराइजेशन नहीं था। इवन जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, मिराई का जो large and mid cap fund है, इमर्जिंग फंड था पहले, अब large and mid cap fund उसका नाम प्रॉपर हो चुका है। तो वो फंड स्टार्टिंग में मिड एंड स्मॉल टाइप की इन्वेस्टिंग किया करता था। जब प्रॉपर कैटेगराइज प्रॉपर कैटेगराइजेशन से थोड़ी सी पहले ही 2015-16 के दौरान ही वो मिड एंड स्मॉल से लार्ज एंड मिड की तरफ मूव हो गया, एंड जब कैटेगराइजेशन हो गया तो एक large and mid mid cap fund की तरह इस्टेब्लिश हो गया। इसलिए अभी के मुकाबले में आप देखना मिराई एसेट जो इमर्जिंग ब्लू चिप फंड है, जो अब large and mid cap fund हो चुका है, उसके शुरू के मतलब दो हज़ार तेरह, चौदह, पंद्रह इस टाइम के रिटर्न उसके काफ़ी बेहतरीन थे। तो यही होता है, जब कैटेगरी चेंज होती है तो उसके रिटर्न्स अच्छे भी होते हैं, रिटर्न ख़राब भी होते हैं। तो ये तो एक अलग टॉपिक है, बट यहाँ पे हम small cap funds की बात कर रहे हैं। सबसे पहला दो रीजन मैंने यहाँ पे दिए कि क्यों अगले 10 सालों में रिटर्न्स बढ़िया हो सकते हैं। जो ग्रोथ स्टोरी है इंडिया की वो तो रीजन है ही, बट यहाँ पे दो प्रॉपर स्मॉल कैप कैटेगरी के को लेकर रीजन मैंने दिए। रिटर्न कम दिखने का रीजन ये बहुत बड़ा होता है। जैसे मान लो अभी ही कोई ऐसी एएमसी आती है जिसका स्मॉल कैप कैटेगरी में कोई स्कीम नहीं है, लेकिन उसका एक सेक्टोरल स्कीम है जो कि उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है और पिछले पाँच साल से लेकिन अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो अभी क्या करेगी वो एएमसी नोटिस दे देगी अपने इन्वेस्टर को और उसको चेंज कर देगी सेक्टोरल फंड से small cap fund में। Small cap fund में चेंज हो गया तो अभी से उसके रिटर्न्स अच्छे होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन जब आप पाँच साल बाद और देखोगे तो पिछले पाँच सालों का रिटर्न आपको अच्छा दिखेगा, क्योंकि पिछले पाँच साल से वो स्मॉल कैप कैटेगरी में इन्वेस्टिंग कर रही है। लेकिन प्रॉपर दस साल का देखोगे तो आपको रिटर्न उतना अच्छा नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि पाँच साल से तो स्मॉल कैप में कर रही है, पर उसके पहले का जो पाँच साल है वो एक थीमेटिक सेक्टोरल फंड बन के बैठी हुई थी जहाँ पे वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही थी। इसीलिए कहता हूँ भरोसे के साथ बस इन्वेस्टेड रहो, पेशेंस बना के रखो, लॉन्ग टर्म में बढ़िया पैसा बना के ये मार्केट दे सकते।